नमस्कार मेरे अजीत दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन की घंटी दबा दें ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, आज हम आपके सामने एक ऐसा पौधा लेकर आया हूं जिसे धवल बरुआ, सर्पगंधा, छोटा चांद आदि नामों से जानते पहचानते हैं। इसके पौधे देख लीजिए। हिमालय के निचले प्रदेशों में सरहिंद से लेकर देहरादून, शिवलिक, उत्तरी अवध, गोरखपुर के हिमालय के निचले भाग में और बिहार के अनेक भागों में पाए जाते हैं। इसके पत्ते मिर्च के समान, देख लीजिए, पहचान लीजिए इसको। पुष्प सफ़ेद या गुलाबी गुच्छों में होते हैं। यह औषध बिहार में पागल की दवा के नाम से बहुत दिनों से प्रसिद्ध है। शायद आप इसे पहचान चुके हैं। आयुर्वेद के अनुसार इसकी जड़ कड़ुई, कसैली, गरम, तेज और चरपरी होती है। यह क्रीम नाशक, त्रिदोष में फायदा पहुंचाने वाली और सर्प तथा बिच्छू के विष को नष्ट करने वाली होती है। उपयोग रक्तचाप, ब्लड प्रेशर में यह औषध संतोषजनक कार्य करती है। हाई ब्लड प्रेशर में इसके जड़ के चूर्ण की एक ग्राम की मात्रा में दी जाती है। अंग्रेजी दवा की दुकानों में इसकी गोलियां सर्पगंधा बटी के नाम से तथा इसके सत्व की गोलियां बिकती है। सर्प विष या अन्य विषों के दूर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। सर्प विष में इसके जड़ को 10 से 20 ग्राम पानी के साथ पीस कर पिलाते हैं तथा इसका लेप भी दंतिस स्थान पर लगाते हैं। नेत्र सुर सॉरी नेत्र शुक्र में इसके पत्तों का रस आंख में डालते हैं। आज की महत्वपूर्ण जानकारी यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं नई जानकारी के साथ। नमस्कार। Desi Ayurved.